फिफ्थ नंबर क्वेश्चन आप कर सकते हो, ऑलरेडी मैंने आपको करवा दिया इस टाइप का। जो पहला जो इसका एक्सेस जो पहला क्वेश्चन हमने डिसाइड किया था ना वो यही है। मैं आपको यहाँ पे बस ओनली ज्योमेट्री लिख के छोड़ दूंगा, थ्योरी आपको लिखनी पड़ेगी भाई। देखिएगा कि यहाँ पे ये ये आगे बात समझ में, तो ये पैराबोला कौन सा होगा ये आपको पता होना चाहिए कि वाई स्क्वायर की टर्म्स में है तो सिमेट्री एक्सिस में आएगी, और यहाँ पे एक्स का कोफिशिएंट पॉजिटिव है, that means हमें समझ आना चाहिए कि ये राइट साइड में ओपन होगा। तो राइट साइड में ओपन होते ही देखिएगा कि यहाँ से कि जैसे आप यहाँ पे राइट साइड में ओपन करोगे तो आपके सामने यहाँ पे फोकस क्या आएगा, फोकस आएगा ए कोमा ज़ीरो, और आगे देखोगे तो डायट्रिक्स क्या आएगी यहाँ पे, वो आपके सामने आपको पता है कि यहाँ पे डायट्रिक्स का इक्वेशन एक्स इक्वल टू क्या होता है, माइनस का ए होता है, माइनस का ए यहाँ तक। और क्या होता है यहाँ पे वर्टेक्स कौन सा होता है, जीरो कोमा जीरो, ये तो ऑलवेज है ये। और, और, और ये जो एल आर आती है वो अपने पास ये है, ये इसकी फॉर्म क्या होती है, एल आर, एल आर क्या होता है, L R equal to four A. अब आपको ए पूछना है, ए क्या होगा, कंपैरिजन करा लो गिवन पैराबोला से। ये कौन सा पैराबोला आ गया अपने पास, y square equal to four A x से। अब इससे कंपैरिजन करा देंगे, सारी थ्योरी मैंने लिख रखी है, जहाँ पे वाई जो टर्म्स थोड़ी चेंज करनी है बस वहाँ पे वर्डिंग ही आपको चेंज, वर्डिंग तो दर यानी चेंज ही नहीं करनी, बस जहाँ पे ये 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 पैराबोला आपको चेंज करना है। क्लियर है यहाँ पे। तो यहाँ से जैसे हम करेंगे कंपेरिजन तो यहाँ से देखिएगा कि four A x equal to ten x, अब यहाँ से टेन एक्स तो A A equal to ten upon में ये, तो यहाँ से गया फाइव बाई टू, ए की वैल्यू आ गई फाइव बाई टू। जैसे आप यहाँ से देखोगे तो आपके लिए फोकस कितना आया, फोकस को आप भर लेना घर पे, ये काम तो आप कर ही लोगे। ए इक्वल टू जीरो आ गया, वर्टेक्स आप खुद कर लेना, यह आपके लिए होमवर्क है। और देखिएगा कि इसके बाद में वर्टेक्स आ गया, डायट्रिक्स क्या आएगा, और यहाँ से लास्ट वाली टर्म्स क्या है, एल आर, एल आर क्या आएगा फोर ए। अब यहाँ से देखिएगा आपको करने हैं खुद ही। अब यहाँ से क्या आएगी, ये क्या है फाइव बाई टू, और यहाँ से वर्टेक्स क्या आएगा वही जीरो कोमा जीरो। डायट्रिक्स क्या आएगी, डायट्रिक्स आएगी एक्स इक्वल टू ए, तो ए की वैल्यू ये है तो माइनस का फाइव बाई टू, और सीधा यहाँ से क्या आएगा आपके लिए फोर ए, और यहाँ से एल आर देख लीजिए, यहाँ पे देख लीजिएगा एल आर, एल आर क्या होगा, एल आर अपने पास फोर ए होता है, फोर ए में ए की वैल्यू आप पुट करा दीजिए तो फाइव बाई टू और ये कितना होता है टेन। यहाँ तक क्लियर है बातें आपको, तो यहाँ तक सारा क्लियर है, फंडा क्लियर है। और I hope आपको सभी चीज़ें देखो आसानी से है, कुछ भी नहीं पूछ रहा है, यानी अब तो बहुत ही इजी है सब कुछ, इतना ज़्यादा ज्योमेट्री नहीं है। जबकि आप जेई में जाओगे ना, ये तो इतने लल्लू पल्लू क्वेश्चन है, ये तो पूछते ही नहीं है आपको। अब इसी में देखिएगा, इसकी भी ज्योमेट्री देख लीजिए आप, आपको ये पता है कि ये सिक्स्थ वाला क्वेश्चन है और मैंने आपको ये बताए हुए हैं कि यहाँ पे एक्स स्क्वायर माइनस का है तो क्या करोगे आपके सामने, तो ये पता है कि y के साथ सिमेट्री है और नेगेटिव कोफिशिएंट है तो डाउनवर्ड पैराबोला हमने लिखा है, तो सीधे आप डाउनवर्ड पैराबोला पे आ जाओ ना, क्यों झूठी बकवास में फंस रहे हो उधर। ये डाउनवर्ड पैराबोला आया, अब डाउनवर्ड पैराबोला आते ही फोकस कितना है इसका, ये आएगा कि ज़ीरो और माइनस का ए, ये ये तो यहाँ पे फोकस आया, ये नेगेटिव में है। और यहाँ से देखिएगा कि आप वर्टेक्स देख लीजिए, वर्टेक्स आपका ज़ीरो कोमा ज़ीरो है जिंदाबाद। और ये अपने पास देखिएगा कि वाई एक्सिस है, ये आपको पता ही है, ज़्यादातर मैं लिख नहीं रहा हूँ, आपको पता है ये तो। और यहाँ से देखिएगा कि वर्टेक्स और डाई, यहाँ से दो चीज़ें रह गई अपनी, ये, ये रहा यहाँ पे, ये रहा डाइट्रिक्स। अब ए आते ही तो आप सब कुछ फाड़ ही दोगे ना कि यहाँ पे वाई क्या आएगा, y इक्वल टू ए। अब देखिएगा कि ए का कंपैरिजन करा लीजिए, इसकी जनरल फॉर्म कैसी होती है, एक्स माइनस का फोर ए वाई, ये वाली होती है, और इसको इससे कंपैरिजन करा लो आप, तो यहाँ से देखिए कंपैरिजन कराते ही माइनस का y इक्वल टू कितना आएगा फोर ए वाई, वाई से वाई कैंसिल आउट हुआ तो ए इक्वल टू क्या आया नाइन बाई फोर, ये आया नाइन बाई फोर। जैसे ही नाइन बाई फोर आया तो आपको देखिए ए सब कुछ आप लिख सकते हो। तो आपको यहाँ पे देखिएगा कि आपको घर से क्या करना है, फोकस के कोऑर्डिनेट्स लिखने हैं, और क्या लिखना है, डायट्रिक्स का इक्वेशन लिखना है, और क्या करना है आपको, फोकस वर्टेक्स आपको लिखना है, और लास्ट वन पॉइंट है एल आर, ये आपको घर से करना है। यही ये बात है।